जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी। साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। साथियों, हमारे खेतों में जैसे गेहूं के खेत हैं या आलू के खेत हैं, इसमें एक खरपतवार के रूप में एक जड़ी बूटी उत्पन्न होती है, जो काफ़ी किसान इसको जानते नहीं है, वैसे इसको उखाड़ कर फेंक देते हैं या खरपतवार नाशक दवाइयाँ डाल करके इसको ख़त्म कर देते हैं। लेकिन फिर भी प्रकृति की ऐसी देन है कि ये जड़ी बूटी अपने आप ही उत्पन्न हो जाती है। तो आइए आपसे रूबरू करवाते हैं उसी जड़ी बूटी के बारे में। तो साथियों, ये वाली वो जड़ी बूटी है, पहले आप इसको अच्छे से देख लीजिए और इसकी पहचान आप भी कर लीजिए, क्योंकि स्वास्थ्य के लिए बहुत ही बेहतरीन वरदान साबित होती है ये जड़ी बूटी। हम डॉक्टरों के चक्कर काटते रहते हैं, महंगी महंगी दवाइयाँ खाते रहते हैं, लेकिन फोकट के भाव में मिलने वाली ये जड़ी बूटी का हम प्रयोग नहीं करते। प्रयोग तब करेंगे जब हमें इसका बारे में पता होगा। तो हमारा यही मिशन है कि आपको हमारे नज़दीक जितनी भी जड़ी बूटियाँ खड़ी रहती है उनके बारे में अवगत करवाना, उनका प्रयोग बताना कि किस बीमारी में किस अनुपान के साथ कैसे आपको इन जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करना है। तो साथियों, उसी संदर्भ में एक हमारे पास आज एक जड़ी बूटी है, देखिए बिल्कुल कच्ची सी इसकी नाल होती है, अपने आप ही टूट जाती है। और इसके पत्ते देखिए, जैसे गाजर के पत्ते होते हैं ना, वैसे इसके पत्ते होते हैं। इस पर फूल देखिए, इस प्रकार से इसका फूल होता है गुच्छे टाइप में। और स्थानीय भाषा में इसको गाजरिया घास भी बोलते हैं, क्योंकि इसका जो पत्ते का आकार होता है ना, वो गाजर के घास के जैसा ही होता है। और आयुर्वेद में इसको पित्तपापड़ा बोला जाता है और दूसरा नाम इसका सहतरा भी है। लेकिन आपके क्षेत्र में इस जड़ी बूटी को किस नाम से जाना जाता है, कृपया कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि भारतवर्ष में हर क्षेत्र में इतनी भाषाएं बोली जाती है, हर भाषा में जड़ी बूटी का नाम भी अलग होता है, लेकिन आयुर्वेद में इसको पित्तपापड़ा या सहतरा ही बोला जाता है। साथियों, आपकी नॉलेज के लिए बता देता हूं कि जिन साथी को लीवर संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, लीवर की चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, उसके लिए ये जड़ी बूटी बहुत ही बहुमूल्य है। जिनको लीवर में सोराइसिस है, फैटी लीवर है, इनडाइजेशन की शिकायत रहती है, बॉडी में ब्लड कम बनता हो, खून की कमी आ गई हो, एनीमिया की समस्या रह गई हो, खाया पिया ना पचता हो, भूख कम लगती हो, खाना खाते ही टॉयलेट जाना पड़ता हो, जो भी भोजन हम खाते हैं वो हमारे शरीर को ना लगता हो, छोटी आंत बड़ी आंत में दिक्कत रहती हो, पेप्टिक अल्सर, गैस्ट्रिक अल्सर की दिक्कत रहती हो, पाचन क्रिया कमज़ोर हो गई हो, शरीर दुबला पतला हो या फिर स्किन की समस्या रहती हो, स्किन की सोराइसिस, एक्जिमा, खारिश, खुजली, दाद, फोड़ा रहता हो, या जिनको बुखार की दिक्कत रहती है, क्योंकि आयुर्वेद की जड़ी बूटियाँ होती है ना, वो एक बीमारी पर काम ना करके बहुत सारी बीमारियों को एक साथ ठीक करती है। और ये पित्तपापड़ा जो जड़ी बूटी है, स्पेशल LIVER के लिए तो बहुत ही वरदान है। और देखिए, फोकट के भाव में ऐसे ही खड़ी रहती है, लेकिन हमें पता नहीं होता, इसको उखाड़ के ऐसे ही फेंक देते हैं। लेकिन आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ, अगर LIVER की जो मैंने दिक्कत आपको बताई है, उन दिक्कत में से आपको भी कोई नज़र आ रही है तो आपको करना क्या है, इस जड़ी बूटी को ऐसे ही उखाड़ लाना है। अभी तो मौसम है, जैसे फरवरी का मौसम है, गेहूं के खेत में, आलू के खेत में, नदी नालों के किनारे अपने आप उत्पन्न हो जाती है। इस औषधि को उखाड़ करके अगर ताज़ा मिल जाए तो सबसे बेहतर है। आपका इस जड़ी बूटी का रस निकाल लेना है, लगभग 10 एम एल के आसपास। इसको कूट करके रस निकाल लेना है 10 एम एल के आसपास, और सुबह खाली पेट 10 एम एल रस को पी लेना है आपको। लगातार आप करते हो इस प्रक्रिया को, लगातार आप पित्त पापड़े के रस को पीते हो तो 15 से 20 दिन के अंदर आपका LIVER ठीक होना शुरू हो जाएगा। आपको पाचन क्रिया मजबूत हो जाएगी, भूख अच्छे से लगेगी, खाया पिया शरीर में लगेगा, स्किन एलर्जी वगैरह की कोई दिक्कत आपको रहती हो, LIVER आपका फैटी हो गया हो या बुखार की समस्या आपको रहती हो, शरीर में हरारत थकान बनी रहती हो, तो आपको 15 से 20 दिन में रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। साथ ही साथ गैस, तेजाब, एसिडिटी बनती हो, कब्ज की दिक्कत जिनको रहती हो तो उसमें भी बहुत ही अच्छा काम करता है। साथ में आपको परहेज रखना होगा, तली हुई चीज़ें, लाल मिर्च, खटाई, ज़्यादा फास्ट फूड, जंक फूड, मांस मदिरा का सेवन आपको नहीं करना है, क्योंकि आयुर्वेद की जो दवाइयाँ होती है या जड़ी बूटियाँ होती है वो तभी काम कर पाती है जब आप अच्छे से परहेज कर पाते हो। तो आप इसका रस का सेवन कीजिए और अपने फैटी LIVER को बिल्कुल ठीक कीजिए। अभी आपका एक क्वेश्चन रहेगा कि अभी तो ये पित्त पापड़ा मिल जाता है, लेकिन जब इसका मौसम नहीं होता तो अब कहाँ से लेकर आए, तो उसके लिए भी सॉल्यूशन बता देता हूँ। अभी देखिए बहुत सारी ये पौधे यहाँ पर खड़े हुए हैं, हमारे खेतों में भी खड़े हैं, आपके खेतों में भी शायद खड़े होंगे। तो आप इसको उखाड़ कर ले आना है, छाया में इसको सुखा देना है, इसके पाचांग को पाचांग बोला जाता है। औषधि का पूरा प्लांट, जड़, तना, पत्ता, फल, फूल, इसको बोला जाता है पाचांग। इसको सुखा लीजिए, सूखने के बाद बिल्कुल बारीक महीन पाउडर इसका बना लीजिए। पाउडर बना करके कपड़ छान करके किसी डिब्बे में भरकर रख लीजिए। सेवन विधि कैसी रहेगी, आधा आधा चम्मच सुबह शाम खाना खाने से एक घंटा पहले या खाना खाना या खाना खाने के दो घंटे बाद गुनगुने पानी के साथ आपको सेवन करना है। और साथ में परहेज वही रहेंगे, लाल मिर्च, खटाई, तली हुई चीज़ों के, तो आपका स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक होता जाएगा। तो साथियों, देर किस बात की, अभी मौसम है, फरवरी का मौसम है, खेतों में बहुत सारी ये जड़ी बूटियाँ खड़ी है, तो आप इसको उखाड़ कर ले आइए और प्रयोग करना शुरू कर दीजिए। और एक बार आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ज़रूर ले लीजिए, क्योंकि कई बार हमारे बताए द्वारा औषधि के बता आपको दवाइयाँ क्या पता कई बार होता क्या है, अनेकों बीमारियां होती है, तो उसका अनुपान बला बल के अनुसार, मौसम के अनुसार दवाइयाँ दी जाती है। तो एक बार अपना आयुर्वेदिक चिकित्सक से सलाह ज़रूर कर लें, तब इस औषधि का सेवन करें, तो आपको बहुत ही बेहतरीन फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी।